हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत करते हैं बहुत ही खूबसूरत गुड़हल फ्लावर के साथ। और आज की वीडियो में मैं आपसे पाँच ऐसे best air purifier permanent indoor plant share करने जा रही हूँ, जिसे आप इजीली लगा सकते हैं। घर चाहे आपका बड़ा हो चाहे छोटा हो, कम से कम ये पाँच प्लांट आपको लगाने ही चाहिए फ्रेंड्स। हवा को शुद्ध करता है, साथ ही साथ आपके घर को भी खूबसूरती प्रदान करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले नंबर पर है हमारा मनी प्लांट, जिसे पोथोस भी बोलते हैं, और ये मार्बल क्वीन मनी प्लांट की वैरायटी है। हैंगिंग बास्केट में बहुत ही खूबसूरत लुक देता है और आप देख सकते हैं इसके वेरीगेटेड लीव्स को। बहुत सारी वैरायटी में मनी प्लांट के प्लांट आपको देखने को मिलेंगे। तीस से चालीस रुपए में इसके प्लांट नर्सरी में मिल जाते हैं। कटिंग से बहुत इजीली प्रोपोगेट हो जाता है। चाहे तो आप इसे पानी में भी ग्रो कर सकते हैं। छोटे से छोटे पॉट में, बड़े से बड़े पॉट में बहुत अच्छे से चलने वाला परमानेंट इंडोर प्लांट होता है। देख सकते हैं आप, यहाँ पर बड़े पॉट में लगा हुआ है। मॉस स्टिक लगा दीजिए और कोई सहारा दे दीजिए, ऊपर की ओर ये चढ़ने वाला प्लांट होता है। बहुत सुंदर लगता है। और ये देखिए, ये कॉमन वेराइटी है और यहाँ पर मैंने मॉस स्टिक भी लगा दिया है और साथ ही मैंने एक रस्सी भी इसको सहारे के लिए दे दिया है जो ऊपर की ओर चढ़ रहा है। तो इसको ज़रूर लगाइए, हमारा घर का वातावरण शुद्ध करता है, पवित्र करता है, लकी प्लांट भी मानते हैं इसे। तो ज़रूर से ज़रूर ग्रो करें। पानी में भी बहुत अच्छे से चलता है और कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। नेक्स्ट जो प्लांट है मेरा वो स्नेक प्लांट है। इसको मैं आपको सलाह दूंगी कि यह प्लांट आप ज़रूर ग्रो करें अपने घर में। ये ड्रॉफ वैरायटी का स्नेक प्लांट है, नॉन वेरीगेटेड। इसमें वेरीगेटेड वाला भी आता है और लीव से भी ये प्रोपोगेट हो जाता है। देखिए, छोटे से छोटे पॉट में भी चलता है ये और बड़े से बड़े पॉट में भी चलता है। हमारे घर को खूबसूरती प्रदान करता है, ये खूबसूरत लुक देता है। चाहे आप इंडोर भी रख सकते हैं इसे और आउटडोर भी रख सकते हैं, घर के अंदर भी रख सकते हैं, आप लिविंग रूम में, बाथरूम में भी इसे रख सकते हैं। और जो घर का जो हमारा हवा होता है, जो अशुद्ध जो हवा होता है, उसको ये शुद्ध करता है। तो इसको हम आप बाथरूम में भी रख सकते हैं, अपने रसो रसोई रूम में भी रख सकते हैं, क्योंकि रसोई रूम में भी बहुत सारे ऐसे गैस निकलते रहते हैं जो हमारे हेल्थ के लिए नुकसान भी पहुंचाते हैं। तो ये सब ऐसे जो ख़राब एयर को ये ऑब्ज़र्व करते हैं, ऐसे ये जो एयर प्यूरीफायर प्लांट होते हैं वो। और यहाँ पर भी देखिए तो इजीली ये लीव से भी प्रोपोगेट हो जाता है और इसके डिवाइड करके भी इसको प्रोपोगेट किया जाता है। और 50 से 100 रुपए के रेंज में इसके प्लांट आपको नर्सरी में मिल जाएंगे। ये टॉल वैरायटी है वेरीगेटेड में, आप देख सकते हैं कितना घना प्लांट है। और देखिए बहुत खूबसूरत लुक भी देता है हमारे गार्डन को। तो इंडोर आउटडोर दोनों तरह से आप इसे रख सकते हैं। बस दोपहर की तेज़ जो सनलाइट होती है उससे इसको बचाना है। और नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है वो सिंघोनियम है। सिंघोनियम भी हवा को शुद्ध करने वाला प्लांट माना जाता है और इसकी भी बहुत सारी वैरायटी आपको देखने को मिलेंगी, जिसमें से पिंक वैरायटी बहुत खूबसूरत लगता है। और मेरे पास दो वैरायटी है, इसको मैंने पचास रुपये में ख़रीदा था। और ये हैंगिंग बास्केट में भी बहुत खूबसूरत लुक देता है। ये छोटे पत्तों वाला है और इसी में बड़े पत्तों वाला भी आता है, जिसके पत्ते बहुत बड़े-बड़े होते हैं। छोटे से छोटे पॉट में भी बहुत इजीली चलता है ये और बड़े से बड़े पॉट में बहुत अच्छे से चल जाता है। और साथ ही हैंगिंग बास्केट में भी बहुत खूबसूरत लुक देता है। पानी में भी यह बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है और इसको भी डिवाइड करके और कटिंग करके लगाया जाता है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा बड़ा पत्ता वाला प्लांट है और इस देखिए ये छोटे से पॉट में लगा हुआ है। तो इसको भी आप इंडोर रख सकते हैं और सुबह-सुबह की सनलाइट मिले ऐसे जगह पर भी ये बहुत अच्छे से चल जाता है। तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर लगाएं। मैं आपको हैंगिंग बास्केट वाला दिखाती हूँ। ये देखिए, ये खूबसूरत लुक देता है। यदि इसमें पिंक वाला वैरायटी होता तो देख, देखते ही बनता फ्रेंड्स, हमारे घर को, गार्डन को बहुत सुंदर लुक देता ये। देख सकते हैं फ्रेंड्स आप कितना खूबसूरत लग रहा है हैंगिंग बास्केट में। तो आप इस प्लांट को भी ज़रूर लगाएं, चाहे आपका घर छोटा हो, चाहे आपका घर बड़ा हो, चाहे आप बालकनी गार्डन करते हो, चाहे पोर्च गार्डन करते हो, चाहे ग्राउंड में करते हो, तो ज़रूर लगाएं इस प्लांट को। और नेक्स्ट जो प्लांट है हमारा एग्लोनिमा है। एग्लोनिमा में भी आपको बहुत सारी वैरायटी मिल जाएंगी नर्सरी में और इसको भी डिवाइड करके लगाया जाता है, कटिंग करके लगाया जाता है। इसके प्लांट से बहुत सारे बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। ये देखिए, इसको मैंने सेपरेट किया है। ये मदर प्लांट से मैंने इसको निकाल कर दूसरे पॉट में शिफ्ट किया है। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये वाला देख रहे हैं, स्नो लाइट एग्लोनिमा बोलते हैं इसको। और अभी आपने जो देखा वो लिपस्टिक एग्लोनिमा है, रेड वाला। बहुत सारी वैरायटी इसमें आपको मिलेंगी। 200 से 300 के रेंज में इसके प्लांट नर्सरी में मिलते हैं। थोड़ा सा कॉस्टली आता है और ये भी एयर प्यूरीफायर प्लांट माना जाता है। तो इसको भी हवा को शुद्ध करने के लिए घरों में लगाया जाता है। और ये सजावटी प्लांट भी है, डेकोरेटिव प्लांट भी है। ये हमारे घर को बहुत खूबसूरत लुक भी प्रदान करता है। ये छोटे से पॉट में भी बहुत अच्छे से चल जाता है। थोड़ा सा इसके लिए केयर करना पड़ेगा, ये थोड़ा सा टॉक्सिन वाला प्लांट है, थोड़ा जहरीला होता है इसका तना पत्ता वगैरह, तो बच्चों से दूर रखें इस प्लांट को। और जो हम घरों में पेट पालते हैं, जानवर वगैरह पालते हैं, तो उससे भी इसको थोड़ा सा बचा के रखें, बस यही सावधानी रखनी है। बाकी ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और एयर प्यूरीफायर तो होता ही है, तो इसको आप इंडोर भी रख सकते हैं और सुबह सुबह की सनलाइट मिले ऐसे जगह पर भी रख सकते हैं। और नेक्स्ट जो हमारा पाँचवें नंबर का प्लांट है वो पिपरोमिया है, इसको बेबी रबर प्लांट भी बोलते हैं। और चाहे तो आप रबर प्लांट भी लगा सकते हैं, रबर प्लांट भी बहुत खूबसूरत होता है, उसको भी मैं दिखाऊंगी। मैंने उसे कटिंग से लगाया हुआ है, ख़रीदा तो नहीं है। और ये पिपरोमिया को मैंने ख़रीदा था एक साल पहले पचास रुपये में, तो इसके प्लांट भी आपको पचास से सौ रुपये में नर्सरी में मिल जाएंगे। स्टेम कटिंग से बहुत इजीली ग्रो होता है ये, और लीव से भी ये ग्रो हो जाता है। तो लीव से जो ग्रो करने का तरीका है वो थोड़ा सा स्लो चलता है, तो आप स्टेम कटिंग से इसको ग्रो करें। और इसके लीव्स देखिए, ये देखिए कितना खूबसूरत मोटे मोटे लीव्स होते हैं, चमकीले लीव्स होते हैं, देखने में बहुत सुंदर, इंडोर आउटडोर दोनों तरह से चल जाता है। तेज़ धूप में नहीं रखना है, सुबह सुबह की एक आध घंटे की सनलाइट मिले ऐसे जगह पर रखें। और इंडोर रखते हैं तो अच्छे से ब्राइट लाइट में रखें। देखिए मैंने यहाँ पर लीव्स लगाया हुआ है, जड़ आ गई है क्योंकि नहीं निकल रहा है, खींच रही हूँ तो। और इस तरह से देखिए स्टेम में इसके नोड एरिया में जड़ होते हैं, तो वहीं से ये प्रोपोगेट हो जाता है। देखिए मैंने कटिंग लगाया हुआ था, दो महीने पहले मैंने लगाया था इसकी कटिंग, और देखिए इसमें लीव्स आने शुरू हो गए हैं। तो बहुत इजीली ग्रो हो जाता है ये प्लांट और खूबसूरत भी दिखता है हमारे जो गार्डन होते हैं उसमें इसको लगाने से। और बेस्ट एयर प्यूरीफायर प्लांट होता है ये भी, तो आप इसको भी ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें। और मैं रबर प्लांट भी आपको दिखाती हूँ। लगभग दो महीना पहले मैंने इसे ग्रो किया था, इसकी स्टेम कटिंग ग्रो करी थी। दो कटिंग मैंने लगाई थी, जिसमें से एक कटिंग तो मेरी फेल हो गई और ये वाली चल गई है। देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये नया लीव्स निकल रहा है और जो ग्रीन कलर का दिख रहा है वो भी नया ही है। तो दो लीव्स इसके निकल गए हैं, मतलब ये रेडी हो गया है। किसी दिन इसको मैं रिपोर्ट कर दूंगी। तो आज मैंने आपसे पांच best air purifier permanent indoor plant share किया है। वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.